Hi everyone, welcome to Education Point. So हम यहाँ पे जो है class 11 की जो NCERT है हिस्ट्री की उसे कवर कर रहे हैं एंड अब तक जो है इसके हम टोटल 9 चैप्टर्स जो है वो कंप्लीट कर चुके हैं एंड जिसमें हम बात कर रहे थे कि पूरी जो यूरोपियन हिस्ट्री है ना राइट, उसके बारे में हम यहाँ पे बात कर रहे थे, डिफरेंट कंट्रीज़ के बारे में हम यहाँ पे बात कर रहे थे एंड अपनी प्रीवियस वीडियो में भी हमने यहाँ पे जो है ना एक सबसे जो इम्पोर्टेंट एस्पेक्ट यहाँ पे रहता है किसी भी कंट्री का वो होता है इंडस्ट्रियलाइजेशन, राइट। जो इंडस्ट्री है वो किस तरह से यहाँ पे ग्रो होती है, तो उसके बारे में हमने यहाँ पे बात की थी। तो ब्रिटेन में जो है सबसे पहले हमें ऑल ओवर द वर्ल्ड जो है इंडस्ट्रियलाइजेशन जो है वो देखने को मिलता है। एंड ऐसे क्या रीजंस थे कि ओनली ब्रिटेन में ही हमें जो है सबसे पहले इंडस्ट्रियलाइजेशन जो है देखने को मिलता है, उन रीजंस के बारे में भी जो है हमने यहाँ पे बात की थी अपनी प्रीवियस वीडियोस में। एंड, um, अब हम यहाँ पे जो है जो 10 चैप्टर है राइट उसे हम यहाँ पे स्टार्ट करने वाले हैं। एंड यहाँ पे हम क्या करेंगे, जो North America है राइट, North America की जो हिस्ट्री है उसके बारे में हम यहाँ पे आज कवर करने वाले हैं राइट। तो जैसे कि आपको पता है कि हम पूरी एक यूरोपियन हिस्ट्री के बारे में कवर कर रहे हैं, तो इसमें हम ये भी देख रहे हैं कि जो यूरोपियन कंट्रीज़ थी उन्होंने जो है ना कई सारी कॉलोनीज़ यहाँ पे बनाई थी। ऑब्वियसली एशिया में तो यहाँ पे कई सारी कॉलोनीज़ उन्होंने बनाई ही थी, जैसे कि ब्रिटेन है, उन्होंने इंडिया को अपनी कॉलोनी बनाया था एंड और भी कई सारी ऐसी कंट्रीज़ थी जिन्होंने जिन्हें जो है ब्रिटेन ने अपनी कॉलोनीज़ बनाया था। इसके अलावा अब जो है ना कुछ यूरोपियन कंट्रीज़ ऐसी थी जिन्होंने जो है ना North America को भी जो है अपनी कॉलोनी बनाया था। तो आज हम यहाँ पे जो है ना उसी के बारे में ही कवर करेंगे कि North America को जो है किस तरह से कॉलोनी बनाया गया था एंड कौन-कौन सी स्टेट्स ने यहाँ पे जो है ना अपनी, अ, डिफरेंट जो स्टेट्स हैं वो इस्टेब्लिश की थी। तो पीछे आप जो है मेरी बैकग्राउंड में जो मैप देख पा रहे हो ये जो है North America का ही मैप है एंड इसमें जो है ना डिफरेंट कलर्स में जो है यही शो करने की कोशिश की गई है कि कौन सी टेरिटरी जो है North America की वो किस कंट्री ने जो है अपनी कॉलोनी बनाई थी। सो, ये जो मैप है it is related to the states and territories of the USA 1789 से लेके 1790 के बीच की यहाँ पे बात हो रही है। तो जो पिंक कलर में है वो स्टेट्स हैं यहाँ पे एंड जो येलो कलर में है वो टेरिटरीज है एंड ये जो ग्रे कलर में आप देख रहे हो ये अदर कंट्रीज है, मीन दूसरी कंट्रीज ने यहाँ पे जो क्लेम कर रखी है ना टेरिटरी, अ, इनकी North America की, तो उसके बारे में यहाँ पे बताया गया है। एंड ये जो डार्क पिंक कलर है इसमें आपको जो है जो डिस्प्यूटेड एरियाज हैं ना डिफरेंट कंट्रीज के बीच में वो यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं। ओके, सो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ के जो Indigenous People थे, indigenous people कौन होते हैं? जो लोकल लोग होते हैं ना, वहीं के किसी पर्टिकुलर एरिया के जिनका यहाँ पे जन्म यहाँ पे हुआ होता है, राइट, शुरू से जो है वहीं पे रह, रह रहे होते हैं, उन लोगों को हम Indigenous People बोलते हैं।
तो इस चैप्टर में हम जो है क्या देखने वाले हैं, this chapter recount some aspects of the histories of native people of America and even of the Australia also. तो थीम 8 जो है आपके जो प्रीवियस चैप्टर है ना, उसमें आपने स्पेनिश एंड पोर्तुगीज कॉलोनाइजेशन के बारे में बात की थी कि उन्होंने साउथ अमेरिका को किस तरह से कॉलोनाइज किया था। बट अगर हम बात करें from the eighteen century South America के कुछ और एरियाज़ को भी यहाँ पे जो है कॉलोनाइज कर लिया गया था। उसके अलावा Central America, North America, South Africa, Australia and New Zealand जो है वहाँ पे भी, अ, पूरे यूरोप से जो है ना कई सारे इमिग्रेंट्स आके जो है रहना स्टार्ट कर देते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है कि जो लोकल लोग थे ना इन एरियाज़ के, वो आप जो है दूसरे एरियाज़ में जाके रहना स्टार्ट कर देते हैं। जो नेटिव लोग थे ना इन कंट्रीज़ के, उन्हें यहाँ पे अपना घर बार जो है वो छोड़ना पड़ता है। तो जो यूरोपियन सेटलमेंट्स जो होती हैं, आपको पता ही है कि ये जितनी भी यूरोपियंस थे, अ, जो दूसरी कंट्रीज में जाके अपनी कॉलोनीज बनाते थे, तो वो यहाँ, वहाँ पे जाके जब सेटलमेंट करते थे ना, उसी को हम यहाँ पे कॉलोनीज बोलते हैं। सो, जब, अ, यूरोपियन इनहेबिटेंट्स जो थे ना of the colonies became independent of the European mother country, these colonies became states और the countries. And in the nineteenth and the twenty century Asian countries जो थी यहाँ पे, ये जैसे कि इंडिया हो गया, तो वहाँ से भी कई सारे लोग जो हैं वो, अ, इन कंट्रीज़ में आके जो है रहना स्टार्ट कर चुके थे, माइग्रेट कर चुके थे। जैसे कि इंडिया है वो एक कॉलोनी हो चुकी थी, बन चुकी थी, एंड बट वहाँ से कई सारे जो लोग थे वो निकल जाते हैं and in the search of new jobs, या फिर हम बोल सकते हैं in the search of the trade, trade की वजह से भी जो है वो इन कंट्रीज़ में आके जो है रहना स्टार्ट कर देते हैं। So today these Europeans and Asians जो है वो इन कंट्रीज़ में मेजोरिटी में है। आप देख सकते हो कि ये जो सारी कंट्रीज़ हैं, साउथ अमेरिका, सेंट्रल अमेरिका हो गया, North America हो गया, साउथ अमेरिका हो गया, तो इन सभी कंट्रीज़ में जो है ना एशियंस हो गए या फिर यूरोपियंस है वो मेजोरिटी में है। एंड जो नेटिव इनहेबिटेंट्स थे ना वहाँ के, वो काफ़ी जो है उनकी नंबरिंग स्मॉल है and they are hardly seen in the towns. काफ़ी कम लोग जो हैं उन्हें टाउन्स में देखा जा सकता है। And, uh, people have forgotten that they once occupied much of the country. लोगों के माइंड में भी जो है अभी ये चीज़ें नहीं है कि एक समय ऐसा भी था कि पूरी कंट्री का जो ज़्यादा पार्ट जो है ना वहाँ के नेटिव लोग, लोगों ने संभाला हुआ था। अब जो है उस जगह पे यूरोपियंस एंड एशियंस जो है वो आके बस गए हैं, राइट। तो ये चीज़ें आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगी। So till the mid of twenty century, तो ट्वेंटी सेंचुरी की अगर हम यहाँ पे बात करें, अमेरिकन एंड दी ऑस्ट्रेलिया के जो हिस्ट्री टेक्स्ट बुक्स हैं, कौन सी अमेरिका की एंड इवन ऑस्ट्रेलिया की जो टेक्स्ट बुक्स हैं ना, वहाँ पे, अ, क्या चीज़ डिस्क्राइब की हुई है, how European discover the Americas and the Australias. Mean जो है इवन, अ, वहाँ पे ये बताया हुआ है हिस्ट्री बुक्स में कि यूरोपियंस ने किस तरह से अमेरिका एंड ऑस्ट्रेलिया को जो है डिस्कवर किया था। एंड उस, अ, जो हिस्ट्रीज में जो है ना, जो नेटिव लोग थे इन अमेरिका के एंड इवन ऑस्ट्रेलिया के, उनके बारे में आपको जो है ना कोई भी बात देखने को नहीं मिलेगी। मीन उन्हें जो है वहाँ पे मेंशन ही नहीं उन्होंने करा है। बट हाउएवर बाद में जो है जब कुछ नेटिव लोग जो थे वहाँ के नाइनटीन सिक्सटीज़ में जाके वो भी पढ़ लिख जाते हैं एंड फिर वो भी इंकरेज होते हैं कि हम लोग भी अपनी हिस्ट्रीज़ के बारे में लिखें, जो अमेरिका है ऑस्ट्रेलिया की हिस्ट्री के बारे में लिखें। तो फिर जो है जब उन लोगों ने भी हिस्ट्रीज लिखनी यहाँ पे स्टार्ट की थी, फिर जाके जो है उन्होंने बताया था अपने बारे में, जो नेटिव लोग थे ना उनके बारे में जो है उन्होंने यहाँ पे लिखना स्टार्ट कर दिया था। So today it is possible to read historical works and fiction written by the native peoples. तो आज हम यहाँ पे जो हिस्टोरिकल वर्क्स हैं या फिर जो फिक्शन स्टोरीज हैं ना नेटिव लोगों के बारे में जो है हम पढ़ सकते हैं एंड जो विजिटर्स हैं ना वो इन म्यूजियम्स को जाके देख भी सकते हैं या वहाँ के उनका जो नेटिव आर्ट है ना उन म्यूजियम में हमें देखने को मिलता है। वहाँ की जो गैलरीज है वहाँ पे उन्होंने अपने आर्ट को संभाल के रखा हुआ है एंड इवन कुछ स्पेशल म्यूजियम्स भी जो है वो बनाए गए हैं जो कि उनका जो नेटिव तरीका था ना रहने का उसके बारे में भी हमें यहाँ पे बताता है। So the new National Museum of the American Indian in the USA has been curated by the American Indian themselves. तो अमेरिकन इंडियन जो है ना वहाँ पे जो इंडिया से लोग वहाँ पे मूव कर गए थे, माइग्रेट कर गए थे, उन्होंने भी जो है वहाँ पे अमेरिकन इंडियन म्यूजियम जो है वो बनाया हुआ है, राइट। सो, अब देखते हैं अबाउट द यूरोपियन इंपीरियलिज्म कि किस तरह से जो है ना यहाँ पे जो इंपीरियलिज्म है वो स्टार्ट हुआ था, किस तरह से यूरोप के जो लोग हैं उन्होंने इन्हें अपने कंट्रोल में किया था। सो द अमेरिकन एम्पायर जो थी ना यहाँ पे स्पेन एंड पुर्तगाल की, हमने थीम 8 में पढ़ा है, अपनी प्रीवियस चैप्टर में पढ़ा है, तो वो सेवनटीन सेंचुरी के बाद में ज़्यादा एक्सपेंड नहीं कर सकी थी। जैसे कि हमने देखा था कि स्पेन है, राइट, स्पेन ने भी जो है काफ़ी ज़्यादा एरिया जो है वो एक्सपेंड किया था एंड इवन पोर्टुगल ने भी जो है यहाँ पे कई सारा एरिया जो है वो एक्सपेंड किया था, but after the seventeen century जो है वो ज़्यादा एक्सपेंड नहीं कर सके थे। तो सेवनटीन सेंचुरी के बाद में फ्रांस, होलैंड एंड इंग्लैंड जो है ऐसी कंट्रीज थी जिन्होंने जो है अपने एरियाज़ को एक्सपेंड करना स्टार्ट किया था एंड डिफरेंट कंट्रीज़ को जो है अपनी कॉलोनी बनाया था। तो उन्होंने जो है ना ट्रेडिंग एक्टिविटीज़ जो होती हैं, व्यापार की जो एक्टिविटीज़ होती हैं वो यहाँ पे सबसे ज़्यादा एक्सपेंड की थी एंड फिर जो है ट्रेड की वजह से ही जो है वो अमेरिका, अफ्रीका, एशिया जैसी कंट्रीज़ में जो है ना अपनी कॉलोनीज बना सके थे। एंड आयरलैंड जो थी it was also a virtually a colony of the England, तो ये भी जो है ना इंग्लैंड की एक कॉलोनी थी। As the land owners they were mostly English settlers, क्योंकि यहाँ पे जो लैंड ऑनर्स थे ना आयरलैंड के वो मोस्टली कौन से थे, वो इंग्लिश सेटलर्स ही थे, मीन वहीं से जो लोग हैं वो यहाँ पे आके बस गए थे। And from the 18th century, and if we talk about the 18th century, it became obvious that while it was the prospect of profit which draw people to establish colonies. तो 18th century से अभी ये पता चलता है कि जस्ट प्रॉफिट की वजह से ही जो लोग हैं ना उन्होंने इन कंट्रीज ने, जैसे कि Asia, African, America country को यहाँ पे जो है ना अपनी कॉलोनीज बनाया था। किसने? फ्रांस, होलैंड एंड इंग्लैंड को। तो वो किस वजह से बनाया था? प्रॉफिट की वजह से। उन्हें यहाँ पे इन कंट्रीज में जो है प्रॉफिट दिखाई दे रहा था, डेट इज वाई जो है उन्होंने यहाँ पे इन्हें कॉलोनीज बनाया था, right. So in the South Asia trading companies जैसे कि ईस्ट इंडिया कंपनी हो गई, ये हमारे भारत में आई थी, ये व्यापार करने के लिए आई थी, ट्रेड करने के लिए आई थी। बट जब इन्हें पता चलता है कि यहाँ पे जो है ये ज़्यादा पैसा कमा सकते हैं, तो यहाँ की जो पॉलिटिकल पावर है वो भी इन्होंने अपने कंट्रोल में कर ली थी। लोकल रूलर्स को इन्होंने हराया था एंड यहाँ की जो टेरिटरीज हैं उन्हें भी अनेक्स कर लिया था। एंड जो वेल डेवलप्ड एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम था ना इनका, उसके ऊपर भी इन्होंने कंट्रोल किया था। एंड इवन जो लोकल लैंड ओनर्स थे उनसे वो टैक्सेस भी कलेक्ट किया करते थे। फिर धीरे धीरे इन्होंने क्या किया, यहाँ पे अपने व्यापार को ईजियर बनाने के लिए रेलवेज को भी इस्टेब्लिश किया था। फिर ओवर द टाइम उन्होंने जो है माइंस को भी एक्सकेवेट किया था। एंड फिर बिग प्लांटेशंस जो होती हैं वो भी इन्होंने यहाँ पे इस्टेब्लिश कर ली थी, राइट। तो ये तो हुई बात यहाँ पे इंडिया की। फिर अफ्रीका की बात करें तो ये यहाँ पे जो है कोस्ट के एरियाज की तरफ जो है ज़्यादा ट्रेड किया करते थे। जो कोस्टल एरियाज थे ना अफ्रीका के, वहाँ पे जो है ज़्यादा ये व्यापार किया करते थे। एंड फिर नाइनटीन सेंचुरी में धीरे धीरे ये जो साउथ अफ्रीका का जो इंटीरियर पार्ट है वहाँ पे भी पहुँच जाते हैं, उसे भी अपनी ये कॉलोनी बना लेते हैं। फिर कुछ और भी यूरोपियन कंट्रीज जो हैं वो साउथ अफ्रीका में आ जाती हैं। फिर क्या होता है यहाँ पे, ये सभी यूरोपियन कंट्रीज जो है ना वो एक एग्रीमेंट करती हैं कि वो अफ्रीकन एरिया जो है ना उसे डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स में आपस में जो है वो डिवाइड कर लेंगे ना, अपनी अपनी कॉलोनीज वहाँ पे बना लेंगे, right. So the word settler is used for the Dutch in South Africa, the British in the Ireland. तो यहाँ पे साउथ अफ्रीका में जो है एक तरह से डच थे, फिर आयरलैंड जो है ब्रिटिश, आयरलैंड में ब्रिटिशर्स थे, and then New Zealand, Australia and Europeans in the America, right. तो ऑस्ट्रेलियन हो गए, न्यूजीलैंड हो गया, राइट, वहाँ पे ब्रिटिशर्स ही थे एंड जो यूरोपियंस थे वो अमेरिका में जो है वो सेटलर बन जाते हैं। तो ऑफिशियल लैंग्वेज जो है ऑफिशियली यहाँ भी इंग्लिश ही रहती है इन सभी की। तो ये क्या करते हैं कि इन सभी कॉलोनीज को आपस में वो डिवाइड कर लेते हैं। Now let's see about the North America. तो हम यहाँ पे जो है मोस्टली नॉर्थ अमेरिका के ऊपर फोकस करेंगे इस पर्टिकुलर चैप्टर में। तो इसके बारे में देख लेते हैं। पहले इसकी थोड़ी सी लोकेशन के बारे में जो है इन्होंने बताने की कोशिश की हुई है। तो आपको जो है ना इस लोकेशन को मैप में जो है खुद लोकेट करना है। That is the most important thing from the exam perspective. तो यहाँ पे जो है इन्होंने लोकेशन बताने की कोशिश की हुई है। तो जो नॉर्थ अमेरिका का कॉन्टिनेंट है ये कहाँ से एक्सटेंड होता है? ऊपर से, यहाँ पे जैसे कि ये ग्लोब है आपका, इट इज द ग्लोब। तो यहाँ से जो है ये आर्कटिक सर्कल से जो है जाता है to the Tropic of Cancer की तरफ।
And from the Pacific to the Atlantic Ocean, right. तो ये जो है यहाँ पे इसका एक लोकेशन बताने की कोशिश की हुई है ऑन द ग्लोब। एंड यहाँ पे जो है ना इसके वेस्ट की तरफ जो North America का जो वेस्टर्न पार्ट है वहाँ पे आपको रॉकी माउंटेन्स देखने को मिलेंगे एंड वहाँ पे जो है आपको डेजर्ट भी देखने को मिलेगी अरिजोना की एंड नेवादा की। And still further west the Sierra Nevada mountains आपको देखने को मिलेंगे। To the east the Great Plains आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। ग्रेट लेक्स है यहाँ पे, वैलीज हैं मिसिसिपी की, Ohio and the Appalachian mountains जो है वो आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। एंड फिर इसके साउथ की तरफ जो है आपको मैक्सिको देखने को मिलेगा। तो जो 40% कनाडा है ना वो जो है फॉरेस्ट से ही कवर है, वहाँ पे जो है फॉरेस्ट बहुत ज़्यादा अवेलेबल है। And oil, gas and mineral resources हैं वो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे पाए जाते हैं एंड जिसकी वजह से यूएसए एंड कनाडा की जो बिग इंडस्ट्रीज़ हैं ना वो यहाँ पे अच्छे से चल रही हैं, रन कर पा रही हैं इन मिनरल रिसोर्सेज की वजह से, ऑयल एंड गैस की वजह से। एंड अगर आज की बात करें वीट, कॉर्न एंड फ्रूट जो है वो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा ग्रो किया जाता है एंड फिशिंग जो है वो मेजर इंडस्ट्री है कनाडा में। उसके अलावा mining industry and even extensive agriculture जो है it has been developed only in the last 200 years. तो माइनिंग हो गई, इंडस्ट्री होगी एंड जो एग्रीकल्चर है वो कुछ लास्ट के 200 ईयर्स में ही जो है डेवलप हुए थे। एंड किसने डेवलप किया था? जो इमिग्रेंट्स थे ना यहाँ पे, जो कि यूरोप से आए थे, अफ्रीका से आए थे एंड इवन चाइना से आए थे, उन्होंने जो है इन इंडस्ट्रीज को यहाँ पे जो है डेवलप किया था। But there were people who had been living in the North America for thousands of years before the Europeans learned of its existence. तो ऐसा नहीं है कि ओनली जो इमिग्रेंट्स थे उन्होंने ही यहाँ पे जो है इंडस्ट्रीज को डेवलप किया था, और भी कई सारे यहाँ पे जो लोकल, जो लोग होते हैं ना यहाँ पे यहाँ के रहने वाले जो थे, राइट, उन्होंने भी जो है काफ़ी ज़्यादा अपना योगदान इसमें दिया था। तो नेटिव लोगों के बारे में देख लेते हैं। The earliest inhabitants of the North America came from the Asia. तो जो अर्लीस्ट इनहेबिटेंट्स थे ना वो बोला जा रहा है कि वो एशिया से ही बिलोंग करते थे एंड वो 30,000 ईयर्स एगो जो है यहाँ पे आके रहना स्टार्ट कर चुके थे नॉर्थ अफ्रीका में। बेरिंग स्ट्रेट जो है ना यहाँ पे वहाँ से होते हुए वो पहुँचे थे। And during the last ice age, जो आइस एज थी ना जो कि 10,000 साल पहले हुई थी, दे मूव्ड फर्दर साउथ। फिर आइस एज के समय में जो है ये थोड़ा सा और आगे जाके रहना स्टार्ट कर देते हैं। तो सबसे ओल्डेस्ट आर्टिफैक्ट जो हमें अमेरिका में देखने को मिलता है वो है एक एरो पॉइंट जो कि लगभग 11,000 साल पुराना है, राइट। जो सबसे आर्ट्स जो एक हम बोल सकते हैं या फिर कोई मोन्यूमेंट हो गया, एक ऐसा मोन्यूमेंट जो है वो सबसे पुराना है वो जो कि 11,000 साल पुराना है।
तो फिर अबाउट 5000 ईयर्स एगो धीरे धीरे यहाँ की पॉपुलेशन जो है वो भी ग्रो होनी स्टार्ट हो जाती है, जब यहाँ का क्लाइमेट जो है वो स्टेबल हो जाता है। ऑब्वियसली पॉपुलेशन तभी ग्रो होती है जब वहाँ पे क्लाइमेट जो है वो स्टेबल होगा एंड वहाँ पे फिर एग्रीकल्चर वगैरह जो ये सारी चीज़ें हैं वो वहाँ पे इस्टेब्लिश होनी स्टार्ट हो जाएंगी, फिर किसी जगह की जो पॉपुलेशन है वो ग्रो होनी स्टार्ट होती है। तो यहाँ जो लोग थे वो ग्रुप्स में रहते थे या फिर विलेजेस में वो रहा करते थे along the river valleys, right. River valleys जो होती है उसके आसपास वो रहा करते थे। फिश एंड मीट वो खाया करते थे, वेजिटेबल्स एंड मेज की जो है वो कल्टीवेशन किया करते थे एंड मीट की सर्च में जो है काफ़ी लंबी जर्नी भी जो है वो किया करते थे। And chiefly that of the bison, bison जो होता है एक जंगली जीव होता है, उसका मीट वो खाया करते थे। वाइल्ड बफेलो जो कि ग्रासलैंड के आसपास जो है वो घूमा करती थी, इनका मीट वो खाया करते थे। बट उतना ही एनिमल्स को वो मारा करते थे जितने, जितने फूड की उन्हें यहाँ पे ज़रूरत है, एक्स्ट्रा वो यहाँ पे हंटिंग नहीं करते थे। बट इन्होंने जो है एक एक्सटेंसिव एग्रीकल्चर जो होती है वो अटेम्प्ट नहीं की थी एंड that is why जो है ये सरप्लस जो है वो ग्रो नहीं करते थे। मीन हम ये बोल सकते हैं कि जस्ट अपने लिए, अपने फूड के लिए ही जो है जितना उन्हें चाहिए उतनी ही वो एग्रीकल्चर किया करते थे एंड उतना ही जो है वो हंटिंग यहाँ पे किया करते, just for the food. Extra जो होता है, जो सरप्लस होता है वो यहाँ पे नहीं किया करते थे। तो सरप्लस कौन करता है? जिसके मन में जो है ट्रेड की भावना होती है, व्यापार की भावना होती है यहाँ पे, या फिर प्रॉफिट की भावना जो है उसके मन में होती है, वही पर्सन जो है वो सरप्लस करता है। बट इन लोग, ये जो लोग थे ना यहाँ के नेटिव जो थे, वो एक्सटेंसिव एग्रीकल्चर उन्होंने अटेम्प्ट नहीं किया था। तो जब ये सरप्लस इन्होंने प्रोड्यूस ही नहीं किया था, लालच इनके मन में नहीं था, तो ऑब्वियसली किंगडम्स ये कैसे बनाएंगे? तो यहाँ पे किंगडम्स या फिर एम्पायर्स जो होती हैं वो यहाँ पे देखने को नहीं मिलती हैं। हाउएवर टेरिटरी को लेके जो है ना कभी-कभी ट्राइब्स के बीच में झगड़ा हो जाता था, बट जो है लैंड ज़्यादा इशू नहीं होता था वहाँ पे। ये नहीं है कि लैंड की वजह से जो है वो यहाँ पे लड़ाई कर रहे हैं, कुछ आपसी और रंजिश यहाँ पे रही होगी, उसकी वजह से थोड़े बहुत झगड़े जो है वो हो जाते होंगे। They were content with the food and shelter they got from the land without feeling any need to own it. तो वो जो है इसको ऑन भी नहीं करते थे, मीन जो है ये लालच नहीं था कि हमें जो है लैंड को यहाँ पे बढ़ाना है। तो फॉर्मल अलायंसेस यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे, फ्रेंडशिप्स देखने को मिलेंगी एंड गिफ्ट्स को जो है ना वो एक्सचेंज किया करते थे। एंड एक तरह से gifts were obtained not by buying them. तो जो चीज़ें थी ना वो किस तरह से वो खरीदते नहीं थे, वो एज ए गिफ्ट एक दूसरे को एक्सचेंज कर देते थे।
राइट। तो काफ़ी सारी लैंग्वेजेस भी यहाँ पे बोली जाती थी North America में, बट इन्हें जो है यहाँ पे लिखा नहीं गया है, रिटन फॉर्म में नहीं रखा गया है। तो वो ये बिलीव करते थे कि एक तरह से जो टाइम है वो एक तरह से मूव होता रहता है and each tribe had accounts about their origins. And इन्होंने जो है ना फिर कुछ अकाउंट्स यहाँ पे बनाए हुए हैं अपनी ट्राइब के बारे में, ये बताने की कोशिश की हुई है कि हमारा ओरिजिन कब से हुआ है। ओके, क्योंकि ये जो अर्लियर हिस्ट्री है ना वो चाहते थे कि जनरेशन टू जनरेशन यहाँ पे पास हो, तो उन्होंने इसका थोड़ा सा जो है लिख के एक अकाउंट जो है वो बनाया हुआ था। स्किल्ड क्राफ्ट पीपल थे एंड जो है काफ़ी ब्यूटीफुल टेक्सटाइल जो है उसे भी वो वॉफ किया करते थे। And they could read the land. Okay, वो जो है लैंड के बारे में सारा एक, अ, लिख के लिखित रूप में जो है सारी चीज़ें उसका एक अकाउंट है वो यहाँ पे रखा करते थे। क्लाइमेट्स को जो है वो समझ पाते थे, डिफरेंट लैंडस्केप्स को जो है अच्छे से वो समझ पाते थे एंड जो है एक तरह से लिटरेट जो से पीपल होते हैं ना वैसे उन्होंने यहाँ पे अच्छे से अकाउंट्स को क्रिएट किया हुआ था। So, uh, we'll continue with the same chapter in our next video and कुछ और important aspects जो है ना यहाँ पे North America के हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। Thank you.